Google Drive एक ऐसा बेहतरीन हमारे पास ऑप्शन है जिसकी मदद से हम अपने फाइल फोल्डर्स को प्रॉपरली सिक्योर सिक्योर कर सकते हैं और साथ साथ उसे जब कभी चाहे हम उसे ईजीली एक्सेस कर सकते हैं। गूगल ड्राइव जो होता है वो आपके ईमेल आईडी से लिंक में आता है। आपको ये अलाउ करता है कि आप वहाँ पर एक स्टोरेज डाटा आप स्टोर कर सकते हो और आप उसे किसी भी डिवाइस से बस आपके ईमेल आईडी से साइन इन करके आप उस इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हो। वो ज़माना गया कि हम पेन ड्राइव का पेन ड्राइव या सी डी डी का इस्तेमाल करते थे। हाँ, आज भी इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर ह्यूज डाटा स्टोर करना होता है, लेकिन छोटे मोटे चीज़ों के लिए जैसे कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं जो हमें बार बार एक्सेस करने होते हैं और हम हर बार पेन ड्राइव को जेब में लेके नहीं घूम सकते, सीडी को लेके नहीं घूम सकते, उस केस में गूगल ड्राइव काम में आता है। तो गूगल ड्राइव में जो भी आप डेटा स्टोर करोगे, आप अपने मोबाइल फ़ोन से हो या फिर आपके लैपटॉप से हो, कहीं से भी जहां पर आप ईमेल आईडी को साइन इन करके आप अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हो। और ये बहुत ही सिक्योर रहेगा, सेफ रहेगा, क्योंकि हो सकता है आपका पेन ड्राइव गुमा जाए, हो सकता है आपका सीडी मिसप्लेस हो जाए, लेकिन गूगल ड्राइव में जो डाटा स्टोर होगा वो गूगल के सर्वर में होगा, तो मिस होने का चांस ही नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं किस तरह से गूगल ड्राइव काम करता है। मैं हूं मोहम्मद वसीम और आप देख रहे हैं AIMS IT. चलिए शुरू करते हैं।
तो हम हमारे मोबाइल स्क्रीन पे हैं, तो चलिए देखते हैं किस तरह से गूगल ड्राइव काम करता है। गूगल ड्राइव कैसे काम करता है बताने से पहले इसके मैं चंद इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको बताऊंगा कि इसका यूज़ क्या होगा। जब कभी आप क्लाउड स्टोरेज की बात करते हो तो क्लाउड स्टोरेज का मतलब ये होता है कि जो भी आपने फाइल फोल्डर्स बनाए हुए हैं वो सारे फाइल फोल्डर्स आपके सिक्योर गूगल के सर्वर में स्टोर होंगे। गूगल ड्राइव जो है आपके जीमेल से काम करता है, यानी कि आपका गूगल ड्राइव को ओपन करने वाला जो आईडी और पासवर्ड है वो आपका जीमेल का ही है। तो आप जीमेल आईडी पासवर्ड एंटर करके गूगल ड्राइव को ओपन कर सकते हो। और ये आपको अलाउ करता है कि आप 15 जीबी तक का डाटा स्टोर कर सकते हो। हो सकता है फाइल्स हों, फोल्डर्स हों, वीडियोस हों, कुछ भी हो, ये आपको 15 जीबी तक अलाउ करेगा। तो ये बहुत ही बढ़िया बात है इसकी, 15 जीबी तक हम डाटा स्टोर कर सकते हैं। इसका फ़ायदा क्या है दोस्तों? इसका फ़ायदा जो मेरे हिसाब से है, अगर मैं अपने फ़ोन में डॉक्यूमेंट्स को सेव करता हूँ तो वो अनसिक्योर रहेगा। हो सकता है मेरा फ़ोन गुम जाए, हो सकता है कुछ मिसप्लेस हो जाए, इस तरह से प्रॉब्लम्स रहेंगे। तो मैं उसे बाद में कहाँ से एक्सेस करूँगा? और मैं फ़िज़िकल डॉक्यूमेंट्स को लेके नहीं घूम सकता क्योंकि ये भी एक रिस्की होगा, अगर गुम जाए तो क्या करूँ। तो इसीलिए ऐसे डॉक्यूमेंट्स जो हम कॉमनली इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि आधार कार्ड हुआ, आपका डीएल लाइसेंस हुआ, पासपोर्ट कॉपीज़ हुए, तो आप उन डॉक्यूमेंट्स को क्या कर सकते हो, आप उन डॉक्यूमेंट्स को अपने गूगल ड्राइव में स्टोर कर सकते हो।
गूगल ड्राइव में स्टोर करने का फ़ायदा ये होगा कि आपके पास आपका मोबाइल फ़ोन हो या ना हो, आप कहीं से भी, इवन आप नेट कैफ़े से भी अपना जीमेल आईडी लॉगिन करके आप गूगल ड्राइव में जाकर आप अपने उस फाइल्स को एक्सेस कर सकते हो एनीवेयर एनी टाइम। तो ये हमेशा गूगल के ड्राइव में स्टोर रहेंगे, तो ये गुम जाने की बात ही यहाँ पे आएगी नहीं, क्योंकि उसका जो पूरा सिक्योरिटी की जिम्मेदारी जो ले रहा है वो गूगल कंपनी ले रहा है। और पंद्रह जी बी का स्टोरेज मतलब बहुत ही बढ़िया बात है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से हम गूगल ड्राइव को इंस्टॉल करेंगे और किस तरह से हम गूगल ड्राइव को इस्तेमाल करेंगे। गूगल ड्राइव को इंस्टॉल करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपको जस्ट प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद में आप गूगल ड्राइव जब टाइप करोगे तो आप वहाँ से उसे इंस्टॉल कर सकते हो। जहाँ तक मैं समझता हूँ ये बताना ज़रूरी नहीं है। तो गूगल ड्राइव इंस्टॉल होने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल ड्राइव इस तरह से यहाँ मुझे ये कुछ दिखा रहा है। तो गूगल ड्राइव यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस मुझे दिखा रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं कंप्यूटर में इस्तेमाल करता हूँ इसे तो कंप्यूटर में भी आपको ऐसे ही दिखाई देगा। अगर आप अपने अकाउंट के बाजू में एक बॉक्स दिखता है, आपको बॉक्स पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि गूगल प्लस हुआ, यूट्यूब हुआ, जीमेल हुआ, आ, उसके साथ साथ आपको वहाँ पे गूगल ड्राइव का भी ऑप्शन मिल जाएगा। जब ड्राइव पे क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो टॉप में आपको दिखा रहा है एक सर्च बार है। आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे स्टोर किए हुए हैं, अगर आपको उन्हें सर्च करना है, जल्दी सर्च करना है, फास्ट आपको उसे एक्सेस करना है, तो उस केस में आप डायरेक्टली यहाँ से इसे एक्सेस कर सकते हो। यानी कि टाइप कर लो उसका नाम, जो भी आपने नाम सेव किया हुआ है, तो वो फाइल आपके सामने आ जाएगा। It's a very simple. दूसरा जो ऑप्शन यहाँ पे है वो ये है कि आपके सामने यहाँ पे माई ड्राइव और कंप्यूटर्स बोल के ऑप्शन आ रहा है। ये माई ड्राइव और कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर्स कंप्यूटर के अंदर जो भी आपने ड्राइव में इस्तेमाल किए हुए हैं, अगर आपको सिंक करना है, यानी कि आप यहाँ भी ड्राइव में, गूगल ड्राइव में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसे आप देख सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे कोई सिंक नहीं किया, इसीलिए यहाँ पे कोई ऑप्शन मुझे नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो है मैं अपने माई ड्राइव में आ रहा हूँ। माई ड्राइव में आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक प्लस का सिंबल दिखाई दे रहा है। उससे पहले और एक बात करते हैं। अगर मैं यहाँ पे ऊपर टॉप में देखोगे आप, मेरा ईमेल का जो सिंबल दिखा रहा है ए से, अगर मैं यहाँ पे टैप करता हूँ तो मुझे बता रहा है कि आप मेरे जितने भी ईमेल आईडीज़ हैं ये अलग-अलग आईडीज़ के लिए अलग-अलग ड्राइव में इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो ये भी आप समझना ज़रूरी है। तो यानी कि पंद्रह जी बी एक आईडी के लिए, पंद्रह जी बी दूसरे आईडी के लिए, ऐसे मैं हर एक आईडी के लिए पंद्रह पंद्रह जी बी का डाटा यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब कभी आप डाटा स्टोर कर रहे हो, गूगल ड्राइव में सेव कर रहे हो, तो आप गूगल ड्राइव में कौन सी इंफॉर्मेशन और कहाँ पर कौन से ईमेल आईडी में, अगर आप अपने फ़ोन में, कंप्यूटर में ज़्यादा ईमेल आईडीज़ इस्तेमाल करते हैं मेरी तरह, तो उस केस में आपको ये भी समझना ज़रूरी है कि आप कौन से आईडी के अंदर अपने डाटा को स्टोर कर रहे हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको प्रॉपरली समझ में आए। आप मुझे कमेंट करके बताएं आपके सजेशंस, आपके ओपिनियंस, क्योंकि वो मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं।
तो यहाँ पर आप प्लस सिंबल पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने ऑप्शंस आएंगे। छः ऑप्शन आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे आ रहा है सबसे पहले फोल्डर, दूसरा आ रहा है अपलोड, तीसरा आ रहा है स्कैन। तो यहाँ पर फोल्डर का मतलब क्या है, जिस तरह से आप अपने कंप्यूटर में अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपरली, अपने फाइल्स को प्रॉपरली अरेंज रखने के लिए, सिस्टमेटिक मैनर में सेट करने के लिए अलग-अलग फोल्डर्स बनाते हो, उसी तरह से आप यहाँ पे Google Drive में भी अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपरली अरेंज करने के लिए फोल्डर बना सकते हो। दूसरा ऑप्शन क्या है, अपलोड का है। अपलोड का मतलब यहाँ पे ये है कि आपके लोकल ड्राइव में, यानी कि मोबाइल के ड्राइव में, मोबाइल के मेमोरी में जो भी डॉक्यूमेंट स्टोर है, हो सकता है वीडियो हो, फाइल्स हो, फोल्डर्स हो, कुछ भी हो, वो डॉक्यूमेंट्स को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। उस डेटा को आप Google Drive में सेव कर सकते हो। देखते हैं कैसे काम करेगा, बट पहले पर देख लेते हैं इसको। दूसरा ऑप्शन जो यहाँ पे स्कैन का है, स्कैन का मतलब क्या है यहाँ पे, स्कैन मतलब आप डायरेक्टली कोई भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करके Google Drive में सेव कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे नीचे जो ऑप्शन आ रहे हैं, तीन ऑप्शन गूगल डॉक्स हैं, गूगल शीट्स हैं, गूगल स्लाइड्स हैं। दोस्तों इस पर मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा, आप देख लो। गूगल डॉक्स, गूगल शीट्स एक तरह के क्लाउड बेस्ड प्रोजेक्ट्स हैं जहाँ पर आप जाकर गूगल डॉक्स के अंदर आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह बना सकते हो, या फिर आप गूगल शीट्स में जो है एक्सेल की शीट जैसे इस्तेमाल करते हैं आप वो कर सकते हो, और गूगल स्लाइड्स में आप पीपीटी का इस्तेमाल कर सकते हो। ये चीज़ों को भी आप Google Drive में सेव कर सकते हो। लेकिन तो यहाँ पर तीन ऑप्शन में पहला ऑप्शन जो है वो है फोल्डर का। मैं फोल्डर पर टैप कर रहा हूँ, तो फोल्डर पर टैप करते मुझे पूछेगा कि फोल्डर को नाम क्या देना है। तो आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हो, जैसे कि सपोज़ मैं कहता हूँ यहाँ पे माई पिक्स, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, क्रिएट। इस तरह से आप यहाँ पे फोल्डर बना सकते हो। ऐसे आप जितने चाहे उतने फोल्डर्स आप बना सकते हो। अगर आपको इस फोल्डर में आपको कोई इन्फॉर्मेशन सेव करना है तो उस केस में आपको सबसे पहले करना क्या होगा, यहाँ पे आपको टैप करके इसके अंदर आना होगा, फिर दोबारा आपको प्लस पे क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ से अपलोड, अपलोड क्या करेगा, अपलोड में जाकर आप कोई भी आपके जो भी आप देख सकते हैं, मेरे फ़ोन मेमोरी को मैं एक्सेस कर रहा हूँ यहाँ पे। जैसे मैं क्लिक किया तो आप यहाँ से जो भी मेरे फ़ोन मेमोरी में सब कुछ दिखाई दे रहा है, तो मैं जो चाहूँ वो यहाँ पे ऐसे टैप करके उसे यहाँ पे स्टोर कर सकता हूँ। जैसे प्लस पे क्लिक किया, अपलोड पे क्लिक किया, जो भी मुझे फाइल फोल्डर चाहिए टैप किया, टैप करते ही वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। आप देख सकते हैं वेटिंग फॉर वाईफाई। अब यहाँ पे वेटिंग फॉर वाईफाई का ऑप्शन आ रहा है, मैं आपको आगे बताता हूँ ये चीज़ क्या है। तो मैं बैक आ रहा हूँ अभी। बैक आने के बाद में आप देख सकते हैं ये तो हो गया आ, इसकी ऑप्शन, किसका ऑप्शन, फोल्डर का ऑप्शन, और ये अपलोड का ऑप्शन। दूसरा जो ऑप्शन है वो स्कैन का है। अगर आप डायरेक्टली कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन करके आप चाहो तो उसे इसमें अपलोड कर सकते हो, इसमें ऐड कर सकते हो Google Drive में।
दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन, अगर आप यहाँ पे टैप करते हो जो भी फाइल है, कोई भी फाइल के नीचे आप देख सकते हो तीन स्टार दिख रहे हैं आपको, सॉरी तीन डॉट्स दिख रहे हैं आपको। तीन डॉट पे जैसे आप टैप करते हो तो यहाँ पे चंद ऑप्शन आ रहे हैं। ऑप्शन आ रहा है शेयर का। अगर आप किसी और पर्सन से आप शेयर करना चाहते हो तो शेयर ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, टच कर सकते हो, टैप कर सकते हो। अगर आप ऐड स्टार्ट आप क्लिक करते हो तो इसका मतलब क्या है, एक तरह का ये फेवरेट्स है, यानी कि आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए मैं ऐड कर लेता हूँ, ऐड स्टार्ट। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे ये है कि अगर आप चाहो तो यहाँ पे इसे ऑफलाइन भी अवेलेबल कर सकते हो। जब कभी आपके फ़ोन में डाटा नेट नहीं रहेगा तब ये बहुत ही यूज़फुल ऑप्शन है, तब भी आप इसे एक्सेस कर पाओगे अगर आप मेक अवेलेबल ऑफलाइन टैप करते हो तो। तो ये डॉक्यूमेंट क्या हो गया, अभी मुझे ऑफलाइन भी अवेलेबल रहेगा। आप चाहो तो किसी और से यहाँ पे लिंक शेयर कर सकते हो, लिंक को कॉपी कर सकते हो, इसका डुप्लीकेट बना सकते हो। आप डायरेक्टली सेंड कॉपी करके आप व्हाट्सएप या किसी भी प्लेटफॉर्म पे इसे शेयर कर सकते हो। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शंस हैं। अगर आपको आप जो भी आपके गूगल ड्राइव में स्टोर है, अगर आपको अपने लोकल डिवाइस में जहाँ कहीं भी आप इस्तेमाल कर रहे हो गूगल ड्राइव का, आप हो सकता है कंप्यूटर में इस्तेमाल कर रहे हो, हो सकता है किसी और के कंप्यूटर में इस्तेमाल कर रहे हो, या फिर आपके अपने आप फ़ोन में इस्तेमाल कर रहे हो, अगर आपको लोकली आपके उस डिवाइस में उसे डाउनलोड करना है जो गूगल ड्राइव में सेव है, तो यहाँ पे आप डाउनलोड टच करके भी इसे इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको फाइल को रीनेम करना है तो रीनेम कर सकते हैं आप, किसी भी तरह से शॉर्टकट ऐड कर सकते हो, कहीं और मूव कर सकते हो, आप चाहो तो होम स्क्रीन पे इसे ऐड कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो इसे रिमूव भी कर सकते हो। तो यहाँ पे इस तरह से आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे ये है कि जैसे मैं होम में आ रहा हूँ तो होम में जितने भी डाटा स्टोर हैं यहाँ पे वो सब कुछ मुझे दिखाई देगा। और यहाँ पे आप दूसरा ऑप्शन भी देख सकते हो, थोड़ा सा नेट स्लो है मेरा इसलिए आई थिंक थोड़ा डिले हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ स्टार्ट, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मैंने स्टार्ट में ऐड किया हुआ है स्टार्ट में आपको दिखाई देगा। अगर आप यहाँ से देखते हो तो अगर आपको किसी ने फाइल फोल्डर्स अपने शेयर किए हुए हैं आपसे तो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, file shared with you will appear here. अगर आपने जितने भी फोल्डर्स बनाए हुए हैं अगर आपको देखने हैं तो आप सारे सारे फोल्डर्स यहाँ से आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप फाइल फोल्डर्स कंप्लीट आपको दिखाई देंगे, जैसे कि माई पिक्स भी है यहाँ पे, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। एक इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा आज, तो वो आपको यहाँ पे देखना है। तो जब मैं यहाँ पे इस थ्री लाइन पे टच कर रहा हूँ तो टच करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, आ, देख सकते हैं स्टोरेज ज़ीरो परसेंट है मेरा, पंद्रह जी बी तक का मैं डाटा स्टोर कर सकता हूँ, ज़ीरो परसेंट फुल बोल के बता रहा है। और यहाँ पे sixty three point one M B का मैंने स्टोर किया हुआ है, पंद्रह जी बी मैं स्टोर कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट ऑप्शन है सेटिंग्स में आपको आना है। सेटिंग्स में आने के बाद में यहाँ पे आप जैसे ही नीचे आओगे आप देख सकते हो डेटा यूसेज बोल के यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है। डेटा यूसेज में ऑप्शन ये है कि transfer files only over WiFi, ये ऑप्शन दिया गया है। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है।
ये इम्पोर्ट ऑप्शन का मतलब क्या है? ये ऑप्शन अगर आपका वाईफाई रेंज में, वाईफाई जोन में आप रहोगे तभी आपके फाइल्स अपलोड होंगी। अगर आप अपने मोबाइल डाटा से यूज़ करना चाहोगे तो वो नहीं करेंगे। तो इसीलिए जब मैं स्टार्टिंग में अपलोड, अपलोड मैंने किया तो वहाँ पे वेटिंग फॉर वाईफाई का ऑप्शन था। अब अगर मैं यहाँ पे इसको ऑफ़ कर देता हूँ तो यहाँ पे एक मुझे कंफर्मेशन देना होगा। जैसे मैं ओके कर लूँगा तो ये ऑफ़ हो जाएगा। अभी यहाँ पे मेरा जो मोबाइल डाटा है वो भी यहाँ पे काम करेगा। तो अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम है कि आपका हमेशा वेटिंग फॉर वाईफाई या फिर आपके फाइल्स अपलोड नहीं होते हैं गूगल ड्राइव में, तब आप यहाँ पे आके एक बार इसको चेक कर लें। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। आ, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर लाइक करें इसे, ताकि मुझे और हिम्मत मिले नए वीडियोस बनाने के लिए। और ये वीडियो कैसा आपको लगा आप कमेंट करके मुझे बताएं। अगर आपका कोई डिमांड है किसी वीडियो पे तो आप मुझे यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपके उस टॉपिक पे एक वीडियो लाऊंगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। Good bye and take care.
उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आता है तो उसे लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के साथ साथ दूसरों के साथ शेयर करें ताकि दूसरों को भी मालूम पड़े कि गूगल ड्राइव होता क्या है। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हुए हैं, सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें और देखें हमारे वीडियो सबसे पहले। तो बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।
You.